मंच पर हमारे साथ आसी हमारे देश के यश्यस्वी ग्रह मंत्री जिन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के नेते तुमें इस देश की आत्रिक सुरक्षा का एक नया इतिहास रचा है ऐसे ग्रह मंत्री का रिशी गालब की नगरी के तपस्वे भूमी पर तालियों के साथ स्वाधत किया जाए नहीं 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 यह ग्रॉलियर की ताली नहीं सुनी मैंने मुझे तो ग्रॉलियर की ताली सुनाओ मंचपरासीन हमारे प्रियसान सद मौदे आदर्निया विवेक शेजवलकर साहे मंचपरासीन आदर्निया जैबहान सिंग्पवया साहे विजे दूबे जी हमारे जिलाध्यक शबह चौधरी जी हमारे वेत प्रकाश शर्मा जी राकेश महौर साहे वरुन कुल्शेश्टी मनोच तोमर जी हरीपाल जी अशोक शर्मा जी मीना सचान जी राजकुमार परमार जी ओम प्रकाश शिकावज जी अर्विन राई जी राजिन जैन जी राजिपलिया जी विनोज शर्मा जी, विने जैन जी, प्रबल पताब सेंगर साहे, दीपक शर्मा जी, केशव माजी जी, धर्में तोमर जी, हेमलता बुदोलिया जी, मंच पर आसीम समस्त हमारे महानुभव और मेरे लिए सबसे महतपूर्ण, मेरी आन, बान और शान, और मेरी जीवन की मकसद, मेरी ग्वालियार की समस्त जन्ता जनार्दन जो एस मैदान में उपस्तित है और मेरे साथ में खड़ाओ प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के प्रत्याशी, ग्राम मंत्री अमिच्छा जी के प्रत्याशी, भारती जन्ता पार्टी के अर्ध्यक्ष नड़ा साब के प्रत्याशी, मध्यप्रदेश के संयुक नेत्रत के प्रत्याशी, एक-एक कारेकरता के प्रत्याशी, और ग्व हमारे ग्रामंत्री जी का वैं सुहागत करना चाहता हूँ रिशी गालब की तबस्वी की भूमी की पर और ऐसे ग्रामंत्री जिनों ने आजादी के बाद अगर भारत को पून रुप से सुरक्षित रखने का काम किसी ग्रामंत्री ने किया हो सरदार पटेल जी के बाद तो हमारे अमिच शाजी ने किया है मेरे भाई और बेहनों एक ऐसे ग्रामंत्री जिनों ने प्रधान मंत्री जी के नित्त में कश्मीर को भारत का बिन अंग बनाने के लिए तीन सो सत्तर रद करने का एतिहास से कदम को लागू करने का काम किया मेरे बाई और बेहनों एक ऐसे ग्रामंत्री जिनके नित्त में ट्रिबल तलाक जैसा काला कानून रद करके मेरे महिलाओं को समान हक देने का कारिया प्रधान मंत्री जी के नित्त में किया हो और ऐसे ग्रामंतरी का हम गौलियर की भूमी पर स्वागत करते हैं तै दिल से स्वागत करते हैं मैं इसलिए भी स्वागत करता हूँ व्यक्तिकत और भावलात तक तोर पर क्योंकि ग्रह मंत्रिया में शाजी के नितित में उनका बर्धस सदेव मेरे उपर रहा है और उसके लिए मैं उनका दिल से आभारी हूँ आज ग्वालियर की इस भूमी पर इस इतिहासिक भूमी पर हम सब लोग उपस्ते थें ये ग्वालियर की भूमी इतिहास की सम्रिद्धी है ये ग्वालियर की भूमी संस्कृती का बंडार है ये ग्वालियर की भूमी शम्ताओं का बंडार है और इतियास के किसी भी सदी को आप देख लो इतियास के पन्नों को पलट लो अगर कही न कही विकास और प्रगती का रास्ता इस भारत वर्ष में रहा है तो गॉलियर से ही निकल के रहा है मेरे भाई और भेनों और जो प्रदुम ने आज कहा गॉलियर विकास और प्रगती के रास्ते पर सदे वब बल रहा लेकिन आजादी के बाद जो पच्पन वर्ष कॉंग्रेस का शासंकार रहा दो हजार तीन तक आपकार हमारा गॉलियर विकास से अबरुद रहा है तीन साल मध्यब्रदेश में भादबा के शासंकार को मिला और अगर आप असलियत में देखो तो करोना काल का अगर आप भाग निकाल लो तो केवल पंद्रह महीने भारत के जनता पार्टी को मिली है लेकिन उन पंद्रह महीनों में आज मैं गर से कह सकता हूँ उन पंद्रह महीनों में जो 55 साल कांग्रिस की सरकार ने नहीं किया वो मेरे कमल के फूल के सरकार ने करके दिखा दिया अधरनियामिशा जी अगर गॉलियर में किसी बात की भूक है अगर गॉलियर में किसी बात की आशा और अभिलाशा है तो गॉलियर में विकास और प्रगती की आशा और अभिलाशा है और वो जो सरकार आई थी अठारा मैंनों के लिए उस समय प्रचार में मैं भी जाता था हमने सोचा था कि पंदरे सालों में जो भारत्य जंता पार्टी की लगीर थी उससे जादा लंबा लगीर हम खीचेंगे लेकिन जब वो सरकार बनी वो सरकार जंता के लिए नहीं बनी वो सरकार विकास के लिए नहीं बनी वो सरकार प्रगती के लिए नहीं बनी वो सरकार गरीबों के लिए नहीं बनी वो सरकार मजदूरों के लिए नहीं बनी वो सरकार केवन एक जोडी के लिए बनी सही है की नहीं? अगर सही है तो एक जोडी के लिए बनी चुटे बाई चुटे बाई और जब जब आपका सेवक जब जब आपकी ये दोनों सेवक उस जोड़ी के पास जाते थे गुवलियर की गुषार को लेकर गुवलियर की आवास को लेकर तब तब ना जंता के लिए समय ना विदायक के लिए समय ना मंत्री के लिए समय जब जब गौलियर की गौहार को लेकर जाते थे चलो चलो तो जिस मुख्य मंत्री ने गौलियर की जन्ता को कहा चलो चलो जिस मुख्य मंत्री ने गौलियर के विदायक को कहा चलो चलो वो मद्य प्रदेश की जन्ता ने उस सरकार को कह दिया और आज मुझे गर्व है क्योंकि प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी और ग्रह मंत्री जी के आशिरवाद से जो मद्ध प्रदेश में सरकार बनी पंद्र मैनों की दो साल को अगर आप निकालो करोना काल की उसका बैलेंच सीट मैं आपके समक्ष रखना चाहता हूँ आज मैं गर से कह सकता हूँ कि हमारा गौलियर बदलता गौलियर हमारा गौलियर बदलता गौलियर हमारा गौलियर बदलता गौलियर हमारा गौलियर विच्सित गौलियर पंद्रह मैने अठारह मैने के अट समय में करोना काल में चाहे नरेन सिंग जी हो पवया जी हो शेजवलकर साब हो प्रबाज जी हो मुक्य मंत्री जी हो हम सब ने मिलकर प्रदुम सिंग तो मर हो एक एक व्यक्ति ने मिलकर गॉलियर का एक विकास का खाका बनाया है और केवल खाका नहीं हम आपके सामने फाइव जी के साथ नहीं आरे फाइव गैरेंटी के साथ पाइव जी के साथ नहीं आ रहे क्योंकि वो फाइव जी वाले लोगों ने तो अपने कारेकाल में टू जी करके दिखा दिया है जेरो ने ब्रश्टा चार्ट टेलेकॉम का टू जी करवाया है वो क्या फाइव गैरेंटी देंगे हम आए हैं आपके सामने हमारे तीन साल के सरकार में गॉलियर में एक भव्य ऐर्स्टोड बन रहा है जिसका शलन्यास किसी और ने नहीं हमारे देश के ग्रहम अंत्री जी ने गॉलियर में आकर 16 प्रोबर को किया ग्रहम अंत्री जी हम आपको गैरेंटी देते हैं कि ये देश का नहीं पूर्ण रूप से पाथ सो करोड रुपए का हमारा हुआ यद्दा तयार हो जाएगा चौदा मैने के अंदर जहाए एक तरफ एरपॉर्ट बना हमारा गॉलियर बदलता गॉलियर हमारा गॉलियर हमारा गौलियर बदलता गौलियर हमारा गौलियर विक्षित गौलियर जहां एक तरफ एरपॉर्ट बन रहा है प्रदान मंत्री जी के आशिरवाद से दूसरे तरफ भव्य नया रेलवे स्टेशन बन रहा है जहां एरपॉर्ट बन रहा है पात सो करोड का रेलवे सेशन बन रहा है तीसरे शेत्र में जिसने कल पना कसी नहीं की स्वंडुरे का नाला उन नाला जो इतिहास में नाला हुता था उन नाले की उपर एक एलिवेटिड रिंग रोड 15 किलोमेटर का बन रहा है 1300 करोड का मेरे भाई और बहनों पहले किश में ट्रिपल आई टियम से मारानी लक्षमी भाई के समाधी सल तक और दूसरे किश में मारानी लक्षमी भाई के समाधी सल से गिरवाई पुलीस चोकी तक 28 एंट्री पॉइंट होंगे और 30 एक्जिट पॉइंट होंगे हाईवे गॉलियर के अंदर बनने जा रहा है मेरे भाई और भेनों हमारा गॉलियर हमारा गॉलियर हमारा गॉलियर बदलता गॉलियर हमारा गॉलियर विक्षिद गॉलियर इस गॉलियर में गरमी के बाह में मेरे ग्वालियर के वासियों की लाइन लगती थी पानी की किलत एक एक बूंद पानी के लिए प्यासे कंट लाइन लगाकर बैठते थे मेरी महिलाएं बाल्टी लेकर खड़ी होती थी हमने कसम खाया था कि ग्वालियर के लिए हम पानी चंबल से लाएंगे और आज इस मंच से शिवराज सिंग चोहान जी को मैं धन्यवाद देना चाता हूँ ग्राम अंतलिय हमेश्या जी को धन्यवाद देना चाता हूँ चोदस सो करोड उपे की चंबल से पानी लाने वाला गॉलियर की प्रोजेक्ट मन्जूर हो गई है मेरे भाई और भेनों मन्जूर हो गई है चारसो करोड उपे चंबल से पानी आएगा छेसो करोड उपे एक सट से च्छासट वाड जो अभी जुड़े हैं वालियर में वहाँ डिस्टिब्यूशन का पाइप्लाइन लएगा और एक नमबर से साथ नमबर के वाड का डिस्टिब्यूशन का पाइप्लाइन चारसो करोड का लगने जा रहा है तो पानी की समस्या स्वास की सुविला जो कल पना नहीं की थी भारत ये जद्धा पार्टी की सरकार ने हजार बिस्तर का अस्पताल चार सो करोड का बनाया है 165 करोड का मल्टी स्पेशालिटी का अस्पताल बनाया है हजीरे का अस्पताल काधुनी करण हो गया है मुरार के अस्पताल काधुनी करण हो गया है हम यहां विश्वास और गैरंटी देने नहीं आये है हमने गौलियर का विकास करके आपके सामने आए हैं मेरे भाई और मेहनों तो आज मैं आज से निवेदन करना चाहता हूँ जहाँ संयुक राष्ट ने गौलियर को संगीत की नगरी का दाइरा भी दे दिया है ये तान सेन की नगरी ये गौलियर घराने की नगरी को प्रधान मंत्री जी के आशिरवाद से ग्रह मंत्री जी के आशिरवाद से संगीत की नगरी का दाइरा दिद्बिल चुका है तो आज आप सबसे मैंने विदन करना चाहता हूँ हमारे पास एक क्या दो विकल्प हैं एक तरफ छूट भूट और लूट की सरकार एक तरफ छूट भूट और लूट की सरकार एक ऐसी सरकार जो कहती है महबत का दुकान है महबत का दुकान है लेकिन उस महबत के दुकान में केवल नफरत का सामान है उस महबत के दुकान में केवल नफरत का सामान है इस देश का नाम अगर किसी में उजागर किया तो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी ने उजागर किया भारत मा का पिरंगा जंडा देश के अंदर नहीं जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करके एक एक देश के राष्टपती और एक एक देश के प्रधान मंत्री को लाकर भारत मा की माटी को मत्था टेकने के लिए उन्सूर कर दिया भारत का जंडा भारत के अंदर नहीं विश्व पटल पर प्रधान मंत्री लरेंद मोदी जी ने गाड के रख दिया और भारत माता के तिरंगे को विश्व पे नहीं चांद पे भी गाड के रखने का काम देश के प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जी ने कर लिया तो आज एक तरफ आपके पास है डबल एंजन की सरकार और दूसरे तरफ दिना एंजन की सरकार एक तरफ डबल एंजन की सरकार और दूसरे तरफ बिना एंजन की सरकार तो सत्रह तारी को आप और हम संकल्प ले ये चुनाव नहीं है मत समझना ये चुनाव है इस चुनाव के जरिये हम ग्वालियर का पविश्य तेह करेंगे गौलियर का नव निर्मान तै करेंगे मध्यप्रदेश का नव निर्मान करेंगे और जिस मध्यप्रदेश को इस कमल के फूल ने बेमार राज्य से बेमिसाल राज्य बनाना है वो सफर आगे चलना चाहिए कि नहीं? चलना चाहिए कि नहीं? तो हाथ उठाकर मुझे आप आश्वा संदो केंदर मंत्री अमिच्छा जी को आश्वा संदो मुठी बानकर कि एक एक वोट सत्रतारी को और एक वोट न चुटे ये कॉंग्रेस की बोरी बिष्टर बानकर सत्रतारी को हम रवाना करेंगे हाथ उठाकर मुठी बांगर भारात मता की भारात मता की भारात मता की दन्यवाज जेहन जेवाल आचागे कोचली को और भीर सावरकर को अपना पेरा पुन्य मानने वाले आज वास्ता मैं खुद ही पेना के केंड़ बन गई है